हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं Hardev Panwar आप सभी का स्वागत करता हूं HD study channel पर। सो दोस्तों आज हम वनस्पति विज्ञान के कुछ MCQs देखेंगे, तो उम्मीद करता हूं आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखना। आइए आपका बिना वक्त जाकर इस क्लास को प्रारंभ कर देते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, BOTANY शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? लैटिन, फ्रेंच, पुर्तगाल या ग्रीक? दोस्तों BOTANY शब्द की उत्पत्ति है वो ग्रीक भाषा से हुई है। ऑप्शन नंबर डी है वो करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, वनस्पति विज्ञान की वह शाखा जिसमें शैवालों का अध्ययन किया जाता है। शैवालों का अध्ययन किया जाता है वो क्या कहलाता है? वनस्पति विज्ञान की वह शाखा जिसमें शैवालों का अध्ययन किया जाता है वह क्या कहलाता है? वर्गिकी, सूक्ष्म जैविकी, माइकोलॉजी या फाइकोलॉजी। दोस्तों फाइकोलॉजी कहलाता है, ऑप्शन नंबर डी है वो उसका आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है, डेंड्रोलॉजी का संबंध किससे है? डेंड्रोलॉजी का संबंध किससे है? झाड़ियों के अध्ययन से, वृक्षों के अध्ययन से, पौधों के अध्ययन से या पुष्पों के अध्ययन से? दोस्तों डेंड्रोलॉजी का संबंध है वो झाड़ियों के अध्ययन से है। ऑप्शन नंबर ए है वो आंसर होगा, झाड़ियों के अध्ययन से। अगला क्वेश्चन है, कोशिका के अध्ययन को क्या कहा जाता है? कोशिका के अध्ययन को क्या कहा जाता है? फिजियोलॉजी, हिस्टोलॉजी, टैक्सोनॉमी या साइंटोलॉजी। दोस्तों कोशिका के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो कोशिका के अध्ययन को कहते हैं साइटोलॉजी। ऑप्शन नंबर डी है वो इसका आंसर होगा। आगे बढ़िए, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन कह रहा है कि फलों के अध्ययन को क्या कहते हैं? एंथोलॉजी, स्पर्मोलॉजी, पीडोलॉजी या पोमोलॉजी। दोस्तों फलों के अध्ययन को, दोस्तों इसमें पीडोलॉजी है और पोमोलॉजी है, तो इसमें आंसर होगा पोमोलॉजी। ऑप्शन नंबर डी है वो इसका आंसर होगा। ये मत करें दोस्तों, ये गलत है। अगला क्वेश्चन है, पौधों को नाम देने वाला विज्ञान कहलाता है? शारीरिकी, वर्गिकी, वर्गीकरण या आकारिक। दोस्तों ऑप्शन नंबर बी ये वर्गिकी कहलाता है। पौधों को नाम देने वाला जो विज्ञान है वो वर्गिकी कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, पौधों के परागकणों के अध्ययन को क्या कहते हैं? पौधों के परागकणों के अध्ययन को क्या कहते हैं? डेंड्रोलॉजी कहते हैं, ब्रायोलॉजी कहते हैं, सिल्वर कल्चर कहते हैं या पैलिनोलॉजी कहते हैं। दोस्तों पौधों के परागकणों के अध्ययन को पैलिनोलॉजी कहते हैं। ऑप्शन नंबर डी होगा इसका आंसर। क्या होगा? पैलिनोलॉजी। अगला है, वार्षिक वलयों का अध्ययन कहलाता है। कि वार्षिक वलयों का अध्ययन क्या कहलाता है? डेंड्रोक्रोनोलॉजी या एग्रोनॉमी या ब्रायोलॉजी या डेंड्रोलॉजी। दोस्तों वार्षिक वलयों का अध्ययन डेंड्रोक्रोनोलॉजी है वो कहलाता है। ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है, सबसे ज्यादा जैव विविधता कहाँ पाई जाती है? सबसे ज्यादा जैव विविधता कहाँ पाई जाती है? शंकुधारी वनों में, उष्णकटिबंधीय वन में, शीतोष्ण कटिबंधीय वन में या उत्तर ध्रुवीय वन में। दोस्तों सबसे ज्यादा जो जैव विविधता है वो पाई जाती है उष्णकटिबंधीय वनों में।
अगला है, विश्व का सबसे तेजी से बढ़ने वाला जलीय पादप कौन सा है? अमेजनी जलनलिनी या यूट्रिकुलोरिया या जल हयासिंथ या वाटर चेस्टनट। दोस्तों सबसे तेजी से बढ़ने वाला जो जलीय पादप है वो है ऑप्शन नंबर सी जल हयासिंथ। इसका आंसर होगा जल हयासिंथ, इसका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन है, जब पादप विविधता को प्राकृतिक आवास में संसारित किया जाता है तो इस प्रकार के संरक्षण को क्या कहते हैं? दोस्तों क्या कहते हैं? स्वस्थानीय कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर होगा। अगला है, आलू का खाने योग्य भाग कौन सा है? तना है। बिल्कुल हलवे क्वेश्चन आ रहे हैं अब तो। आलू का खाने योग्य भाग कौन सा है? तना है। अगला है, निम्न में से कौन सा तना है? शकरकंद, गाजर, शलजम या अदरक। तना पूछा है दोस्तों, तना है अदरक। ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर होगा। अगला है, जीवन चक्र की दृष्टि से, जीवन चक्र की दृष्टि से पौधे में सबसे महत्वपूर्ण अंग है पत्ती, फूल, जड़ या तना। दोस्तों महत्वपूर्ण अंग कौन सा है? महत्वपूर्ण अंग है वो है फूल। फूल है वो महत्वपूर्ण अंग है। अगला क्वेश्चन क्या है? बरगद के पेड़ के तने से लटकने वाली जड़ों को क्या कहते हैं? दोस्तों आपने अक्सर देखा होगा कि बरगद का जो पेड़ है उससे जो लटकने वाली जो जड़ है, देख रहे होंगे आप, तो उसे क्या कहते हैं? स्तंभ मूल, आरोही मूल या वलयाकार जड़ या वायवीय जड़। दोस्तों उससे कहते हैं सिंपल भाषा में स्तंभ मूल कह सकते हैं हम। ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर होगा और बहुत अच्छा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लगा देना दोस्तों। अगला है, मशरूम क्या है? मशरूम सेवाल है कि लाइकेन है कि कवक है कि जीवाणु है? मशरूम क्या है? मशरूम दोस्तों कवक है। ऑप्शन नंबर सी है इसका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? प्रकाश संश्लेषण के लिए जरूरी होता है। प्रकाश संश्लेषण के लिए जरूरी क्या होता है? पर्णहरित, जल, धूप या उपरोक्त सभी। दोस्तों इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। जय माता दी। क्या दोस्तों? जय माता दी, उपरोक्त सभी। अगला है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया सबसे ज्यादा होती है नीले रंग में, लाल रंग में या बैंगनी रंग में या हरे रंग में। दोस्तों प्रकाश संश्लेषण की क्रिया सबसे ज्यादा होती है लाल रंग के प्रकाश में। ऑप्शन नंबर बी है वो इसका आंसर होगा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर होगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, पौधे की लंबाई में वृद्धि के लिए जरूरी है नाइट्रोजन, कैल्शियम, सोडियम, फास्फोरस। दोस्तों पौधे की लंबाई में वृद्धि के लिए क्या जरूरी है? सोडियम जरूरी है। ऑप्शन नंबर सी है वो इसका आंसर होगा कि सोडियम के कारण ही जो पौधे की जो लंबाई है उसमें वृद्धि होती है। अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, अच्छा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण के दौरान निकलने वाली गैस कौन सी है? ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन या कार्बन डाइऑक्साइड। दोस्तों ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट लगा देना कि प्रकाश संश्लेषण के दौरान निकलने वाली गैस कौन सी है? ऑक्सीजन है कि हाइड्रोजन है कि नाइट्रोजन है या कार्बन डाइऑक्साइड है?
दोस्तों ऑक्सीजन है, ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर होगा कि प्रकाश संश्लेषण के दौरान निकलने वाली गैस ऑक्सीजन होगी। तो दोस्तों इस प्रकार से ये आज के क्वेश्चन आंसर थे। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब तो जरूर करना और बेल नोटिफिकेशन भी ऑन जरूर करना। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, राम राम।